इसको थोड़ा पीछा था दोगे पिस कल ओपोजिशन के जो फ्लॉर लीडर्स हैं सब की मीटिंग हुई और युनानिमस था कि आज हमें नीट का जो इशू है उस पे डिसकाशन चाहिए हिंदुस्तान के स्टूडून से मैं कहना चाहता हूँ ये आपका इशू है और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविश्य हो तो हमें लगा कि यहाँ पे पार्लिमंट हाउस में नीट पे डिसकाशन हो और उसके बाद प्रेजिडेंट्स अड्रेस हो पाए और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि ये युवाओं की इशू है और अच्छी तरह प्यार से डिसकाशन होना चाहिए रिस्पेक्फुली डिसकाशन होना चाहिए हम रिस्पेक्फुली करेंगे आप भी डिसकाशन में जॉइन कीजे आप भी भाग लीजे और रिस्पेक्फुली क्योंकि ये युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को मैसेज मिले घबराय हुए हैं उनको ये नहीं मालूम कि क्या होने वाला है नीट में तो पार्लिमंट से मैसेज जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान का ओपोजिशन एक साथ मिलकर स्टूडेंस की बात कर रहा है तो ये ये आपको बताना चाहिए सर परिक्षा सगित करने का थैंक्यू जी